हेलो दोस्तों दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको इसकी स्पीड को 2x या 1.75x कर लेना है, जिसकी वजह से आपका टाइम सेव हो सके। तो दोस्तों आज हम देखने वाले हैं CUSTOM_VIEW, ठीक है। तो उस CUSTOM_VIEW में मैं आपको बताता हूँ कि सपोज करो अभी आपके पास ये कुछ डाटा है और आप चाहते हो कि आपके पास शोरूम प्राइस जो है वो आपके कस्टमर को ना दिखाई दे और सिर्फ और सिर्फ प्राइस पर पीस आपको दिखाई दे, ठीक है। तो अभी आप और किस, किसी केस में आप चाहते हो कि आपके पास मैनेजर है, आपके पास मैनेजर को इतनी इतनी डिटेल्स दिखाई दे, उसको इसका इससे कोई लेना देना नहीं है, ठीक है, और नहीं तो इस पोर्शन से कोई लेना देना नहीं, तो आप कैसे उसको कर सकते हो। तो आपको उसके लिए क्या करना है, सबसे पहले तो आपको कहाँ पे जाना है, व्यू पे जाना है और उसके बाद CUSTOM_VIEWS पे, ठीक है। अब सपोज करो मैं मैनेजर को ये कुछ भी नहीं दिखाना चाहता हूँ, तो मैं सिंपल क्या करूंगा, इसको क्या करूंगा, सबसे पहले हाइड कर दूंगा, ठीक है। और प्राइस पर पीस को भी मैं क्या कर दूंगा, हाइड कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद मैं क्या जाऊंगा, व्यू पे जाऊंगा और उसके बाद CUSTOM_VIEW पे जाऊंगा, उसके बाद मैं ऐड के ऊपर सेलेक्ट करूंगा और इसके ऊपर मैं लिख दूंगा मैनेजर, ठीक है, और उसके बाद ओके कर दूंगा, ठीक है। अभी मैं क्या चाहता हूं कि यहां से मैं अनहाइड करता हूं और मेरे को क्या है, शोरूम का प्राइस मुझे नहीं दिखाना, तो मैं हाइड करूंगा और उसके बाद मैं व्यू पे जाऊंगा, CUSTOM_VIEW पे जाऊंगा और उसके बाद मैं एक और ऐड करूंगा, इसको मैं लिखूंगा कस्टमर, ठीक है। जैसे मैं कस्टमर करूंगा तो ये चीज आपको क्या दिखने वाली कस्टमर में, ठीक है। और एक और चीज मैं बना लेता हूँ, इन सारों को क्या करता हूँ, अनहाइड करता हूँ, ठीक है। इन सारों को हाइड करके अब मैं इसके लिए बना देता हूँ, CUSTOM_VIEW पे जाके इसके लिए बना देता हूँ कि मैं पर्सनल यूज करूंगा, ठीक है। अब मैं ओके जैसे करूंगा, अब आप देखोगे कि जैसे ही आप CUSTOM_VIEW पे क्या करोगे, मैनेजर के लिए दिखाओगे और उसको बोलोगे शो कर, तो ऑटोमेटिकली आपको उतना ही सिलेक्ट करेगा जितना कि आपने उसको बताया होगा, ठीक है। और सिमिलरली अगर आप क्या करोगे, इसको CUSTOM_VIEW पे जाके आप चाहते हो कि मैनेजर वाला दिखाई दे, तो आपको क्या करना है, मैनेजर पे शो करना है, तो अभी आपको मैं सिर्फ मैनेजर वाला दिखाई देगा, इसमें आपको प्राइस नहीं दिखा रहा है, ठीक है। और अगर आपको पर्सनल वाला करना है तो आप पर्सनल पे जाके शो करोगे तो आपको सब कुछ दिखा देगा, ठीक है। तो इस तरीके से क्या कर सकते हो आप अपने अकॉर्डिंग एक्सेल को बता सकते हो कि आपको किस टाइम पे क्या-क्या दिखाना है, बट आपको फर्स्ट टाइम इसको एक्सेल को टीच करना पड़ेगा कि हाँ भाई ये चीज आपको करनी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।